तिमुथ ही उसके नाम पॉलुस प्रेरित की दूसरी पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो उस जीवन की प्रतिक्या की अनुसार जो मसीही इशु में है परमेश्वर की इच्छा से मसीही इशु का प्रेरित है प्रिये पुत्र तिमुथी उसके नाम परमेश्वर पिता और हमारे प्रभू मसीह इशु की ओर से तुझे अनुग्रहे और दया और शान्ती मिलती रहे जिस परमेश्वर की सेवा में मैं अपने बाप दाधों की रिती पर शुद विवेक से करता हूँ उसका धन्यवात हूँ की अपनी प्रार्थनाओं में तुझे लगातार स्वरण करता हूँ तेरे आसुओं की सुधी करक करके रात दिन तुझ से भीट करने की लालसा रखता हूँ की आनंद से भर जाओ, मुझे तेरे उस निश्कपट विश्वास की सुधी आती है जो पहले तेरी नानी लोईस और तेरी माता यूनिके में था और मुझे निश्च्च्च्च हुआ है कि तुझ में भी है इसी कारण मैं तुझे सुधी दिलाता हूँ कि तु पर्मेश्वर के उस वर्दान को, जो मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझे मिला है, चमका दे क्योंकि पर्मेश्वर ने हमें भय की नहीं, पर सामर्थ और प्रेम और सय्यम की आत्मा दी है इसलिए हमारे प्रभू की गवाही से और मुझे से जो उसका कैदी हूँ लज्जित ना हूँ, पर उस पर्मेश्वर की सामर्थ के अनुसार, सू समचार के लिए मेरे साथ दुख उठा, जिसने हमारा उध्धार किया, और पवित्र बुलाहट से बुलाया, और ये हमारे का उध्धार करता, मसीही यिशू के प्रकट होने के द्वारा प्रकाश हुआ, जिसने मृत्यू का नाश किया, और जीवन और अमरता को उस सू समचार के द्वारा प्रकाश मान कर दिया, जिसके लिए मैं प्रचारक और प्रेड़े तोरुपते शक भी ठहरा, इस कारण मैं द जानता हूँ, और मुझे निश्चे है, कि वो मेरी ठाथी की उस दिन तक रखवाली कर सकता है, जो खरी बातें तूने मुझे से सुनी हैं, उनको उस विश्वास और प्रेम के साथ, जो मसीही यिशू में है, अपना आदश बना कर रख, और पवित्रात्मा के द्वारा, ज सब मुझसे फिर गए हैं, जिन में पुली लुस और हिर्मु गिने से उने सी फुरुस के घराने पर प्रभु दया करें, क्योंकि उसने बहुत बार मेरे जी को ठंडा किया, और मेरी जंजीरों से लज्चित ना हुआ, पर जब वो रोमा में आया, तो बड़े यत्म से ढू जानता है। जो औरों को भी सिखाने के योके हो, मसीह यिशू के अच्छे योध्धा की नाई, मेरे साथ दुख उठा, जब कोई योध्धा लड़ाई पर जाता है, तो इसलिए कि अपने भरती करने वालों को प्रसंद करें, अपने आप वो संसार के कामों में नहीं फसाता, फिर जिखता हूं उस पर ध्यान दे, और प्रभू तुझे सब बातों की समझ देगा, यिशू मसीह को स्मरन रख, चदाउत के वंच से हुआ, और मरे हूँ में से ची उठा, ये मेरे सू समाचार के अनुसार है, जिसके लिए मैं कुकर्मी के नाई दुख उठाता हूं, यहां तक की कैद भी हूँ, परन्तु परमेश्वर का वचन कैद नहीं, इस कारण मैं चुने हुए लोगों के लिए सब कुछ सहता हूं, कि वे भी उस उठार को जो मसीही इशू में है, अनंत महिमा के साथ पाई, ये बात सच है, कि यदि हम उसके साथ मर गए हैं, तो उसके साथ जिएंगे भी, यदि हम धीरच से सहते रहेंगे, तो उसके साथ राज्य भी करेंगे, यदि हम उसका इंकार करेंगे, तो वो भी हमारा इंकार करेगा, यदि हम अविश्वासी भी हों, तो भी वो विश्वासयों के बना रहता है, क्योंकि वो आप अपना इंकार नहीं कर स इन बातों की सुधी उन्हें दिला और प्रभु के सामने चिता दे कि शब्दों पर तर्क वितर्क ना किया करें, जिनसे कुछ लाब नहीं होता वरन सुनने वाले बिगड़ जाते हैं, अपने आपको परमेश्वर का ग्रहन योग ये और एक ऐसा काम करने वाला ठहराने का प आचार हैं, क्योंकि ऐसे लोग और भी अभक्ती में बढ़ते जाएंगे, और उनका वचन सड़े घाओ कि नाई फैलता जाएगा, हुमिने उस और फिले तुस सुनी में से हैं, जो ये कहकर कि पुनर्थान हो चुका है, सत्य से भटक करे हैं, और कितनों के विश्वास को उ प्रभू का नाम लेता है, वो अधर्म से बचा रहें, बड़े घर में ना केवल सोने चांदी ही के, परकाठ और मिट्टी के बरतन भी होते हैं, कोई-कोई आदर और कोई-कोई अनादर के लिए, यदि कोई अपने आप को इन से शुद्ध करेगा, तो वो आदर का बरतन औ उनके साथ धर्म और वश्वास और प्रेम और मेल मिलाप का पीछा कर, मुर्खता और अविद्या के विवादों से अलग रहें, क्योंकि तु जानता है कि उनसे जगड़े होते हैं, प्रभू के दास को जगड़ालू होना ना चाहिए, पर सब के साथ कुमल और शिक्षा मे निपौन और सहनशील हो, वो विरोधियों को नम्रता से समझाए, क्या जाने परमेश्वर, उन्हें मन फिराव का मंदि, कि वे भी सत्य को पहचाने, और इसके द्वारा उसकी इच्छा पूरी करने के लिए सचेत होकर शैतान के फंदे से छूप जाए. अध्याय तीन और के नहीं, वर अन्सुख विलासी के चाहने वाले होंगे, वे भक्ती का भेश तो धरेंगे, पर उसकी शक्ती को ना मानेंगे, ऐसों से परे रहना, इन्ही में से वे लोग हैं, जो घरों में दबे पाउं खुश जाते हैं, और उन छिछोरी स्त्रियों को वश्म कर लेते हैं, जो पापों से दबी, और हर प्रकार की अभिलाशाओं के वश में हैं, और सदा सीखती तो रहती हैं, पर सत्य की पहचान तक कभी नहीं पहुँशते हैं, और जैसे ये अन्नेस और यंब्रेस ने मूसा का विरोध किया था, वैसे ही ये भी सत्य का विरोध करते हैं, य तो ऐसे मनुष्य हैं, जिनके बुद्धी प्रष्ट हो गई हैं, और वे विश्वास के विशे में निकम में हैं, पर वे इस से आगे नहीं भढ़ सकते, क्योंकि जैसे उनकी अज्ञानता सब मनुष्यों पर प्रकट हो गई थी, वैसे ही इनकी भी हो जाएगी, पर तुने मैं उपदेश, चालचलन, मंसा, विश्वास, सहनशीलता, प्रेम, धीरज, और सताय जाने और दुख उठाने में में मेरा साथ दिया, और ऐसे दुखों में भी जो अंताकिया और इकुनियुम और लुस्तरा में मुझ पर पड़े थे, और और दुखों में भी, जो मैंने उठाए हैं, परन्तु प्रभू ने मुझे उन सब से छुडा लिया, पर जितने मसीही यिशु में भक्ती के साथ जीवन बिताना चाहते हैं, वे सब सताय जाएंगे, और दुष्ट और भैकाने वाले धोखा देते हुए और धोखा खाते हुए विगरते चले जाएंगे, पर तु इन बातों पर जो तुने सीखी है और प्रतीती की थी, ये चानकर तृट बना रहे, कि तुने उन्हें किन लोगों से सीखा था, और पालकपंच से पवित्र शास्त्र तेरा जाना हुआ है, जो तुझे मसीही पर वश्वास करने से उधार प्राप्त करने के लिए बुद्धिमान बना सकता है, हर एक पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है, और उप्तेश, और समझाने, और सुधारने, और धर्म की शिक्षा के लिए लाभ दायक है, ताकि परमेश्वर का जनसिद्ध बने, और हर एक भले काम के लिए तत्पर हो अध्याय चार कि तु वचन को प्रचार कर, समय और असमय तयार रहे, सप्रकार की सहन शीलता और शिक्षा के साथ उलाहना दे, और डांट और समझा, क्योंकि ऐसा समय आएगा, कि लोग खरा उपदेश ना सह सकेंगे, पर कानों की खुजली के कारण, अपनी अभिलाशाओं के अनुसार, अपने लिए बहुत थेरे उपदेशक बठोर लेंगे, वे अपने कान सत्य से फेर कर कथा कहानियों पर लगाएंगे, पर तु सब बातों में सावधान रहे, दुख उठा, सु समाचार प्रचार का काम कर, और अपनी सेवा को पूरा कर, क्योंकि अब मैं अग्र की नाई उ मैंने विश्वास की रखवाली किये, फविश्य में मेरे लिए धर्म का वो मुकुट रखा हुआ है, जिसे प्रभु, चो धर्मी और न्याई हैं, मुझे उस दिन देगा, और मुझे ही नहीं, वरन उन सब को भी, जो उसके प्रकाठोने को प्रिये जानते हैं, मेरे पास श गलतिया को और तितुस दल्मतिया को चला कया है, केवल्लू का मेरे साथ है, मर कुस को लेकर चला, क्योंकि सेवा के लिए वो मेरे बहुत काम का है, तुखी कुस को मैंने इफिसुस भीजा है, जो बागा में त्रुआस में कर्पुस के हां छोड़ाया, जब प्रुआए, त उसे और पुस्तके विशेश करके, चर्म पत्रों को लेते आना, सिकंदर ठठेरे ने मुझसे बहुत बुराईया की है, प्रभू, उसे उसके कामों के अनुसार बदला देगा, तू भी उससे साबधान रहे, क्योंकि उसने हमारी बातों का बहुत ही विरोद किया, मेरे पह उसका उनको लेखा न देना पड़े, परन्तु प्रभू मेरा सहयक रहा, और मुझे सामर्थ दी, ताकि मेरे द्वारा कूरा-पूरा प्रचार हूँ, और सब अन्यजाती सुन ले, और मैं तो सिंग के मुझसे छुडाया गया, और प्रभू मुझे हर एक बुरे काम से छु जाएगा, उसी की महिमा युगान युग होती रहे, आमीन, प्रिस्का और अक्विला को, और उनैसी फुरुस के घराने को नमस्कार, इरास्तुस कुरिन्थुस मेरे गया, और तरफिमुस को, मैंने मिले तुस में बीमार छोड़ा है, जाड़े से पहले चले आने का प्रया प्रभू तेरी आत्मा के साथ रहे, तुम पर अनुग्रह होता रहे